बैटिंग पोजीशन नंबर तीन, क्रिकेट की दुनिया में इसका रोल बहुत बड़ा है, इसीलिए वर्ल्ड क्रिकेट के महानतम बल्लेबाजों ने इस पोजीशन पर सालों साल बल्लेबाजी की। रिकी पॉन्टिंग, कुमार संगकारा, राहुल द्रविड़ या फिर मौजूदा भारतीय टीम के पूर्व कप्तान विराट कोहली। विराट कोहली तो अब भी भारतीय टीम के नंबर तीन है, लेकिन नंबर तीन की इस पोजीशन पर एक बल्लेबाज और अपना दावा पेश कर रहा है। विराट की गैर मौजूदगी में श्रीलंका के खिलाफ Shreyas Iyer ने कमाल की बैटिंग की और उनकी इस बैटिंग के बाद लोग श्रेयस को टीम इंडिया का नंबर तीन बताते नहीं थक रहे। श्रीलंका के खिलाफ भारत ने तीन मैच की टी ट्वेंटी सीरीज तीन जीरो से जीती है। इस सीरीज में श्रेयस ने बल्ले से कमाल का प्रदर्शन किया और कुल दो सौ चार रन बनाए। खास बात तो ये रही कि उन्हें इस सीरीज में एक बार भी श्रीलंकाई गेंदबाज आउट नहीं कर पाए। तीनों मैच में श्रेयस ने तीन अर्धशतक लगाए और वो भारत में तीन मैच की टी ट्वेंटी सीरीज में सबसे ज्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाज रहे। श्रेयस के इस रिकॉर्ड का जिक्र इसलिए भी है क्योंकि उन्होंने इस रिकॉर्ड को छूते हुए विराट कोहली को पीछे छोड़ा है। विराट ने भारत में तीन मैच की टी ट्वेंटी सीरीज में सबसे ज्यादा एक सौ निन्यानवे रन बनाए थे। विराट ने ये रन साल दो हज़ार सोलह में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ बनाए थे। ऐसे में श्रेयस की इन पारियों ने सभी को यह सोचने पर मजबूर कर दिया है कि क्या श्रेयस टीम इंडिया के फ्यूचर नंबर थ्री हैं। श्रेयस ने श्रीलंका के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज के बाद कहा भी तो है, टी ट्वेंटी फॉर्मेट में टॉप थ्री ही वो जगह है जहां से आप पारी को रफ्तार दे सकते हैं और अगर आप इसके बाद खेल रहे हैं तो आप खुद को समय नहीं दे सकते। आपको पहली गेंद से ही रन बनाने होते हैं। अगर मैं कहूं मेरे लिए कोई एक बेस्ट बैटिंग पोजीशन है तो वो नंबर तीन ही है। श्रेयस ने श्रीलंका के खिलाफ एक के बाद एक तीन बेहतरीन पारियां खेली, लेकिन इसके बावजूद उन्हें नहीं लगता कि टीम में उनकी जगह अब भी पक्की हुई है, क्योंकि टीम में कंपटीशन बहुत तगड़ा है। अय्यर ने सीरीज के बाद इस पर भी बात की। उन्होंने कहा, तीन मैच में not out लौट कर आना मुझे लगता है कि एक सराहनीय परफॉर्मेंस है, लेकिन अगर आप हमारी टीम में कंपटीशन देखेंगे तो ये बहुत ज़्यादा है, क्योंकि हमारी टीम में हर कोई मैच जिताने की क्षमता रखता है। मैं इस पर बात नहीं कर सकता कि टीम में मेरी जगह पक्की हो गई है। आपको किसी भी परिस्थिति में किसी भी पोजीशन पर बैटिंग करने के लिए खुद को तैयार रखना होगा। श्रेयस वर्सेस विराट वाली बात, भले ही श्रेयस ने नंबर तीन पर बैटिंग करते हुए टी ट्वेंटी में विराट की पोजीशन को चैलेंज किया हो, लेकिन फिर भी विराट वर्ल्ड क्रिकेट के सबसे बड़े बल्लेबाज हैं। दोनों खिलाड़ियों के रिकॉर्ड्स की बात की जाए तो Shreyas Iyer ने अब तक नंबर तीन पर टी ट्वेंटी I में आठ मैच खेले हैं, जिसमें उन्होंने अड़सठ की कमाल की बैटिंग एवरेज से तीन सौ चालीस रन ठोके भी हैं। वहीं विराट के आंकड़े देखेंगे तो उन्होंने नंबर तीन पोजीशन पर इकसठ टी ट्वेंटी I खेले हैं, जिसमें विराट कोहली ने सत्तावन दशमलव एक तीन की बैटिंग एवरेज से चौबीस सौ सत्तावन रन बनाए। पिछले दो साल के रिकॉर्ड की बात करें तो अपनी खराब से खराब फॉर्म में भी विराट छाए रहे। दो हज़ार बाईस में विराट कोहली ने कुल दो टी ट्वेंटी मैच खेले और उनमें उनके नाम चौंतीस दशमलव पांच शून्य की एवरेज से उनहत्तर रन है। वहीं दो हज़ार इक्कीस में विराट ने दस टी ट्वेंटी I में चौहत्तर दशमलव सात पांच की औसत से दो सौ निन्यानवे रन ठोके थे, जिसमें भी चार फिफ्टी रही। वहीं बात अय्यर की करें तो उन्होंने दो हज़ार बाईस में चार मैच में तीन अर्धशतक के साथ दो सौ उनतीस रन बनाए, जो कि बेमिसाल हैं। वहीं दो हज़ार इक्कीस में अय्यर ने आठ टी ट्वेंटी I खेले, जिसमें तीस दशमलव दो शून्य के एवरेज से एक सौ इक्यावन रन बनाए थे। ये सारी बातें, ये सारे आंकड़े सिर्फ आपको जानकारी देने के लिए। हमारा मानना है कि विराट कोहली भारतीय क्रिकेट के लेजेंड हैं, जिनकी जगह पर फिलहाल तो कोई भी खतरा नहीं है। वहीं Shreyas Iyer Team India के सुपर फ्यूचर है। ऐसे में नंबर तीन वाली बहस अभी के लिए बेमानी ही दिखती है। अगर आपको क्रिकेट और बाकी खेलों से जुड़े ऐसे ही वीडियोस चाहिए तो आप हमारे चैनल Lallantop स्पोर्ट्स को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही साथ हम लोग इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर पर भी हैं। खेलों से जुड़े इंस्टेंट अपडेट के लिए आप हमें वहां भी फॉलो कर सकते हैं। कैमरे के पीछे हैं विजय, मैं हूं विपिन। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।